अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. आज हम पढ़ेंगे PSY 504 के लेसन नंबर 15 को। इससे पहले के लेसन स्टार्ट करें, आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। लेसन 14 में भी हमने Pattern Recognition को पढ़ा था, इसके अंदर भी हम Pattern Recognition को, फीचर एनालिसिस को डिस्कस करेंगे। इसकी एक एग्जांपल है, जिन लेटर्स में ज़्यादातर कॉमन फीचर्स होते हैं उनको रिकॉग्नाइज़ करते हुए लोग मिस्टेक्स करते हैं। लोगों को डिफरेंट वर्ड दिखाए गए, जिस तरह सी हो गया, जी हो गया, ओ हो गया, 9 हो गया। उनको ये जब वर्ड दिखाए गए, थोड़ा बहुत थो, Short टाइम के लिए उनको ये वर्ड दिखाए गए। सी दिखाया जाता फिर हाइड कर लिया जाता, जी दिखाया जाता फिर हाइड कर लिया जाता, सी दिखाया जाता उनसे पूछा जाता हाँ जी क्या वर्ड दिखाया है। बहुत से लोग बताते सी है, लेकिन ज़्यादातर लोग रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते। वो कोई जी बता देता, कोई ओ बता देता, क्योंकि ये इनके अंदर एक कॉमन कर्व थी। सी, जी और ओ के अंदर कॉमन कर्व है, इसलिए लोग, लोग आपस में इनको मिसमैच कर देते हैं। तो जो रिजल्ट निकला 29 errors when letter G was presented, 21 errors C की दफ़ा हुई, 6 मिस क्लासिफिकेशन ओ की दफ़ा, 1 बी की दफ़ा और एक 9 की दफ़ा। No other error occurred. Simply आपको मेरी बात समझ आ गई मैंने क्या कहा? सिंपल ये कि सी थोड़ी देर के लिए दिखाया, बाद में लोगों से पूछा गया तो कुछ ने ये भी समझा कि ये जी है और कुछ ने समझा ओ है। इसी तरह जी की दफ़ा भी, इसी तरह ओ की दफ़ा भी और 9 की दफ़ा भी इसी तरह हुआ। लोग मिसअंडरस्टैंड कर गए, एक वर्ड को दूसरे वर्ड के से उन्होंने रिप्लेस कर दिया। इम्प्लीकेशंस के अंदर भी यही कह रहा है कि it is clear that subjects were choosing items with similar features, C G O B nine all share a curve, इन सब में कर्व है। Such response pattern would be predicted by a feature analysis model. ये फीचर एनालिसिस मॉडल के रिलेटेड बात कर रहा है, जो हमने ऊपर पढ़ा था कि ऑलरेडी हमारे माइंड में पैटर्न सेट होते हैं, पिछले Lecture में पढ़ा था, उनके साथ हमारा माइंड कंपेयर करता है उन पैटर्न्स को जो इमेज देखता है और वो फिर हमें बताता है कि ये कौन सा इमेज है। स्पीच रिकॉग्निशन और auditory recognition, it is much complex. Speech में लफ्ज़ की सेगमेंटेशन इतनी क्लियर नहीं होती जितनी रिटर्न में होती है। रिटर्न के अंदर तो हमें नज़र आ रहा होता है ना सेपरेट लिखा हुआ, लेकिन स्पीच के अंदर इतनी क्लियर नहीं होती। अभी देखें, एक बंदा है, हम आपस में बात करते हैं ना, मैं कहता हूँ क्या हाल है और क्या हो रहा है, हाईलाइटेड देखें क्या हाल है और क्या हो रहा है, आपको समझ आ रही है मैंने क्या कहा है। लेकिन एक बंदा जो अननोन है, जिसको हमारी लैंग्वेज नहीं आती, जिसको उसको क्या हाल समझ आएगी, उसको समझ आएगी क्या हाल है क्या हो रहा है, क्या हाल है क्या हो रहा है।
हाईलाइटेड पॉइंट है इसी के अंदर देखें, the person who doesn't know Urdu the he understand he the these words as क्या हाल है एंड क्या हो रहा है, ठीक है, क्योंकि उसको नहीं आती ना उर्दू, उसको समझ नहीं आएगी वो इन चीज़ों लफ्ज़ के। अब मैंने तो अपनी तरफ से जो लफ्ज़ बोले ना उनके अंदर मैंने सेगमेंटेशन की है, क्या अलग बोला है, हाल अलग बोला है, है अलग बोला है, क्या हाल है मतलब क्या हाल है, आपको समझ आ जाएगी ये वर्ड अलग अलग हैं, लेकिन जिसको उर्दू नहीं आती वो बंदा उसको समझ नहीं आएगी अलग अलग वर्ड है। आई थिंक आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। Phonemes, basic vocabulary of speech sounds. Speech sounds की बेसिक बेसिक वोकैबुलरी है उसको फोनीम्स कहते हैं। यूनिट ऑफ स्पीच कह लें आप। स्कूल है, इसके अंदर चार फोनीम यूज हुए हैं, ब्रैकेट के अंदर देखें, पहले एस, दूसरा के, यू और आई, मतलब पहले एस की आवाज़ की आवाज़ है, फिर के की आवाज़ है, फिर ऊ की आवाज़ है और फिर सॉरी I कह दिया था मैंने, फिर ला ला एल की आवाज़ है। School, S K U L, bracket के है school. Original spelling S C H W L है, लेकिन जो वर्ड हम बोलते हैं उससे जो लफ्ज़ निकलता है वो स्कूल है, S K U L, school. फिर ये जो चार वर्ड हैं S K U L are phonemes. Phonemes के अंदर एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट वो है वॉइसिंग। वॉइसिंग क्या है? वॉइसिंग के अंदर मेन चीज़ जो है ना वो वाइब्रेशन इन्वॉल्व होती है। वॉइसिंग करना मतलब कि किसी चीज़ के अंदर वाइब्रेशन का होना और या किसी चीज़ के अंदर वाइब्रेशन का मौजूद ना होना वॉइसिंग है। अभी दो वर्ड यहाँ पे बोल रहा है, जिप और सिप। हम आप देखें एक बार जिप बोलें फिर सिप बोलें, सेम पैटर्न से सेम तरीके से हम जिप भी प्रोनाउंस करें और सिप भी प्रोनाउंस करें, लेकिन क्या है जब हम सिप बोलते हैं तो किसी किस्म की कोई वाइब्रेशन नहीं होती हमारे थ्रोट में, लेकिन जब हम जिप बोलते हैं तो एक वाइब्रेशन महसूस होती है हमारे थ्रोट के अंदर। वॉइसिंग यही चीज़ है, मतलब वाइब्रेशन का होना या ना होना। प्लेस ऑफ आर्टिकुलेशन, इसके अंदर ये देखें एक्सपेरिमेंट भी किया गया। अच्छा, आर्टिकुलेशन के अंदर कह रहा है कि it refers to the place at which the vocal tract is closed और constricted in the production of a phoneme. It is closed at some point in utterance of most consonants. दो वर्ड यहाँ पे दो टर्म यूज हुई हैं यहाँ पे, बाइलेबियल और एल्वियोलर। बाइलेबियल का मतलब है कि दोनों होंठों को जोड़कर, बाइलेबियल मतलब होंठों को जोड़कर जो आवाज़ निकालनी है। जिस तरह ये देखें मैंने हाईलाइट किया है, एक्सपेरिमेंट किया गया, उसके अंदर ये बाइलेबियल वर्ड है बी और पी।
दोनों सेम तरीके से वॉइसेस प्रोनाउंस हो रही हैं। बाइलेबियल इनको इसलिए कहा गया है दोनों के दरमियान होंठों को जोड़कर, बी पी, ये बाइलेबियल वॉइसेस हैं। एल्व्यूलर क्या है? एल्व्यूलर के अंदर कह रहा है कि एल्व्यूलाई कहते हैं ऊपर वाली साइड, हमारे दांतों के पीछे ऊपर वाली साइड पर जो जगह है ना उसको एल्व्यूलाई कहते हैं। दो वर्ड हैं डी और टी, डी और टी, इन दोनों को जब हम बोलते हैं तो क्या करते हैं, हम अपनी ज़बान को ऊपर वाले तालू के साथ, एल्व्यूलाई के साथ हम अटैच करते हैं, इसलिए इन वर्ड्स को, इन फोनिम्स को एल्व्यूलर कहते हैं। फोनिम्स का मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। फोनिम्स मैंने कहा था, फोनिम्स जो है ये है वोकैबुलरी ऑफ स्पीच साउंड या यूनिट ऑफ स्पीच फोनिम्स है। वर्डिंग, आवाज़ जो हम निकालते हैं, सा, दा, ला, ये सब फोनिम्स हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। लेटर लेसन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है कि जितना सिंपल हो सके मैं कर दूँ। फिर भी कोई क्वेश्चन आपका हो तो आप लोग मुझे कमेंट ज़रूर कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं। जल्दी मिलते हैं अपने लेसन 16 के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।